एपिसोड के स्टार्टिंग में हेस्टिया ड्रिंक कर रही थी। हेस्टिया के सामने एक बंदा होता है, इसका नाम मियाच है। हेस्टिया कहती है कि बेल ने मुझे धोखा दिया, वो किसी और लड़की के साथ था, वो मुझे धोखा कैसे दे सकता है। और ये सारी बातें करते हुए बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेती है और ड्रिंक करने के बाद हेस्टिया बेल के बारे में इमेजिन करने लगती है और कहती कि बेल मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, चलो मुझे किस करो, और साथ ही वहीं पर गिर जाती है। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। हेस्टिया अपने बेड पर लेटी होती है और बेल कहती है कि गॉडेस क्या आप बीमार हो। हेस्टिया जल्दी से उठ जाती है और अपना मुंह फुला लेती है और बेल कहती है कि मैंने डंजन से बहुत सारे पैसे कमा लिए हैं, क्या तुम कल फ्री हो, हम दोनों घूमने जा सकते हैं। हेस्टिया बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और कहती है कि एक डेट, चलो अभी चलते हैं, छः बजे मिलेंगे। उसके बाद हेस्टिया जाती है गॉडेस के बाथ हाउस में और वहाँ पर नहाने लगती है। हेस्टिया के पास डेमेटर नाम की एक गॉडेस आती है और कहती है कि हमेशा की तरह तुम्हारे काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं और छूने के लिए आगे बढ़ती है और हेस्टिया कहती है कि तुम इसे नहीं छू सकती। हेस्टिया कहती है कि आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि मैं किसी से मिलने वाली हूँ और डेमेटर सारी गॉडेसेस से कह देती है हेस्टिया किसी लड़के से मिलने वाली है। हेस्टिया जाते हुए कहती है कि वो एक इंसान है। शाम के छः बजे बेल हेस्टिया का इंतजार कर रहा था। बेल के आसपास सारे कपल्स चिपका चिपकी कर रहे थे और तभी यहाँ पर हेस्टिया आ जाती है। हेस्टिया कहती है कि इंतजार करवाने के लिए माफ़ करना और बाकी गॉडेस ने हेस्टिया का पीछा किया था। वो सारी गॉडेस सामने आती है और कहती है कि ये लड़का तो कितना ज़्यादा क्यूट है और बेल को घेर लेती है और यहाँ पर डेमेटर भी आ जाती है और कहती है कि ये लड़का क्यूट है। बेल बाहर निकलने के चक्कर में डेमेटर के संतरों के ऊपर गिर जाता है। हेस्टिया बेल को जल्दी से पकड़ती है और वहाँ से भाग जाती है और काफी देर तक वो दोनों ही गॉडेस से पीछे छुड़ाने की कोशिश करते रहते हैं और फाइनली पीछा छुड़वा लेते हैं। बेल कहते हैं कि माफ करना गॉडेस, हमारा आज का दिन खराब हो गया, लेकिन सामने का नज़ारा देखो, सामने का नज़ारा काफी कमाल का है। फिर सीन चेंज होता है, लिली से काफी सारे बंदे पैसे को छीन लेते हैं और वो बंदे कहते हैं कि आगे से और पैसे लाना। उसके बाद लिली की पिटाई करके वहां से चले जाते हैं। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। एक लड़की एना से कहते हैं कि सोमा फैमिली के मेंबर्स ने दोबारा से आज पैसों के लिए लड़ाई की और एना कहते हैं कि वो हमेशा ऐसा ही करते हैं। बेल और लिली दोनों ही डेंजर में होते हैं और बेल काफी सारे मॉन्स्टर से फाइट कर रहा था। एक मॉन्स्टर अटैक करने वाला होता है लेकिन लिली एक मैजिक करती है और मॉन्स्टर को खत्म कर देती है। उसके बाद बेल कहते हैं कि क्या तुमने अभी मैजिक इस्तेमाल किया और लिली कहती है कि मेरे पास एक मैजिकल वेपन है। वो दोनों अपना लंच बॉक्स निकाल कर खाने लगते हैं और लिली कहती है कि मैं अगले दिन नहीं आ सकती क्योंकि हमारी फैमिली की एक मीटिंग है। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। बेल जाता है सीरी के पास और कहते हैं कि तुम खाली समय में क्या करती हो और सीरी कहती है मैं किताब पढ़ती हूँ। बेल की नजर एक बुक पर जाती है। सीरी कहती है कि ये बुक किसी कस्टमर की है जो भूल गया था, अगर तुम इसे ले जाना चाहते हो तो ले जा सकते हो, ये एक मैजिक बुक है। बेल मैजिकल बुक को घर पे ले आता है और उसे पढ़ने लगता है। बुक में लिखा था मैजिक दो तरह का होता है, पहला मैजिक जो जन्म के साथ आता है और दूसरा मैजिक जिसे फारना कहते हैं, ये गॉडेस की ब्लेसिंग होती है। मैजिक हमेशा आपके अंदर ही होता है। और बेल सोचने लगता है कि मेरे पास कौन सा मैजिक हो सकता है, क्या कोई फायर मैजिक हो सकता है, और सोचते सोचते सो ही जाता है। हेस्टिया आकर बेल को उठाती है और कहती है कि तुम सो गए थे। उसके बाद उसका स्टेटस चेक करने लगती है। हेस्टिया बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है क्योंकि बेल के पास अब मैजिक आ चुका था। हेस्टिया कहती है कि तुम्हारे पास मैजिक आ चुका है। ये बात सुनने के बाद बेल बहुत ज़्यादा चौंक जाता है और बहुत ज़्यादा खुश होता है।
बेल के मैजिक का नाम था फायर बोल्ट। हेस्टिया उसे बताती कि आमतौर पर मैजिक को इस्तेमाल करने के लिए स्पेल पढ़ना पड़ता है जो स्टेटस में लिखा होता है, पर तुम्हारे स्टेटस में कोई भी स्पेल नहीं लिखा है, यानी कि तुम बिना स्पेल के मैजिक को इस्तेमाल कर सकते हो। अगले दिन डेंजर में इस्तेमाल करना, लेकिन बेल को तो अगले दिन का इंतजार ही नहीं होता है। बेल आधी रात को निकलता है और सीधे डेंजर में जाता है और एक मॉन्स्टर के ऊपर पॉइंट करते हुए फायर बोल्ट बोलता है और सिर्फ फायर बोल्ट बोलने से मैजिक यूज होता है। बेल बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और लगातार अपने मैजिक को इस्तेमाल करते जाता है, करते जाता है और बहुत सारे मॉन्स्टर को खत्म करता है। इतना मैजिक इस्तेमाल करने के बाद बेल वहीं पर डेंजर में बेहोश हो जाता है। वहीं से रेवेरिया और आइस गुजर रहे थे। रेवेरिया कहती है कि तुमने फ्लोर के बॉस को अकेले ही खत्म कर दिया, तुम तो काफी स्ट्रांग हो। रेवेरिया और आइस को सामने बेल पड़ा हुआ दिखता है। रेवेरिया कहती है इसने काफी सारा मैजिक इस्तेमाल कर दिया था इसलिए बेहोश हो चुका है। आइस कहती है कि इसे तो मैं जानती हूँ, ये सब कुछ मुझ पर छोड़ दो। नेक्स्ट सीन में जब बेल को होश आता है, बेल की नजर सीधे उसके बूब्स पे जाती है। बूब्स के ऊपर के कपड़े फट गए थे। बेल तो पहले कुछ समझ ही नहीं पाता, लेकिन धीरे धीरे बेल काफी शर्माने लगता है और उठकर वहां से भाग जाता है। आइस कहते कि ये लड़का हमेशा भाग क्यों जाता है। अगले दिन बेल खुद पर रिग्रेट फील कर रहा था और कहते मैं दोबारा से भाग गया। हेस्टिया उठकर उस बुक को देखने लगती है और बेल से कहती है तुमने बुक पढ़ी है ना, और बेल कहती है क्या हुआ, और हेस्टिया कहती है मैजिक बुक को एक बार पढ़ने से सारे लेटर्स गायब हो जाते हैं। बेल बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और कहते हैं कि मैं इसके पैसे दे दूंगा। हेस्टिया कहती है कि तुम्हें पता है मैजिकल बुक कितनी ज़्यादा महंगी आती है, हमारा पूरा घर चले जाएगा। और बेल को बहुत बड़ा शौक लगता है। हेस्टिया कहते हैं कि चिंता मत करना, बस सभी को बोल देना मैंने तो बुक को पढ़ा ही नहीं। पर बेल ऐसा नहीं कर पाता। बेल सीधे जाता है बार ओनर मियाँ के पास और सिरी के पास और कहते हैं कि मुझे माफ करना, मेरी वजह से किताब में जितने भी वर्ड्स थे वो सारे गायब हो चुके हैं। मियाँ कहते हैं कि इसमें हमारी क्या गलती है, ये तो उस बंदे की गलती है जो भूल के चले गया है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। फिर सीन चेंज होता है, लॉकी और रेवेरिया कुछ खरीदारी कर रहे थे और लॉकी कहती है मुझे वो खरीद के दो रेवेरिया। रेवेरिया को ना चाहते हुए भी वो चीज़ खरीदनी पड़ती है, वो चीज़ असल में एक वाइन थी। लॉकी कहती है कि वैसे एना तुम सोमा फैमिली के बारे में पूछ रही थी ना, वहाँ के बच्चे सोमा की पूजा नहीं करते, असल में वो वाइन की पूजा करते हैं, ये काफ़ी अजीब है ना। फिर सीन चेंज होता है, बेल लिली का इंतजार कर रहा था और तभी बेल को सामने लिली दिखती है। लिली को वही बंदा परेशान कर रहा था। बेल आगे बढ़ने लगता है, सामने वही बंदा आ जाता है जो पिछली बार लिली के पीछे पड़ा हुआ था। और वो बंदा कहता है कि वैसे क्या तुम मेरे साथ काम करना पसंद करोगे, हम दोनों मिलकर उस लड़की को पकड़ लेंगे और बेच देंगे, जिससे हमें काफ़ी सारा पैसा मिलेगा। पर बेल साफ साफ मना कर देता है और बंदा कहता है कि तेरे जैसे कीड़े से बात करना ही बेकार है, और वहाँ से चले जाता है। और तब तक यहाँ पर लिली भी आ चुकी थी। जब बेल उस बंदे के बारे में पूछता है, लिली इसके बारे में कुछ भी नहीं बताती और वो दोनों डेंजन की तरफ बढ़ जाते हैं। तो गाइस ये वाला एपिसोड खत्म होता है और जिसने भी वीडियो को लास्ट तक देखा है कमेंट बॉक्स में कोई भी इमोजी comment कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। Bye bye, tata, see you.